हेलो रादे रादे एटो फैमली आज हम लोग देखेंगे कि हम लोग कटेल की सबजी कैसे बनाते ये देखें हम लोगोंने कटेल काटके रख लिया है और गैस स्टोप पे कढ़ाई और गैस आउन करके कढ़ाई चड़ा दिये और उसमें तेल डाल दिया हम लोग संसो का तेल युस करते हैं mustard oil अब इसके बाद हम लोग हरे मिलचे कट कर रहे हैं ये देखिए अब हम लोग हरे मिलचे कट कर रहे हैं इन टुकडों में छोटे छोटे टुकडों में हरे मिलचे कट कर दिए अगर आपके घर में बच्चे हैं और वो मिलचे नहीं खाते हैं तो इस तरीके स आप मिर्चा बाद में निकाल के अलब कर सकते हैं, अब हम लोगों की तेल गरम हो गया है, अब हम लोगों ने इसमें मिर्चे डाल दिये हैं, अब हम लोग इसमें डाल देंगे जीरा, जीरा के बाद इसमें हम लोग डाल देंगे हींग, अब इसके बाद हम लोग कटोरी में म के दो ऊंब रहे हैं तब तक हमने में मसारह बना लें एक कि कर लोगों ने हल्दी पाॉडर डाल लिया है कलो अब हम नो ड्धनिया पाय। डालेंगे गरम मसाला डालेंगे इसके बाद हम लाल मेश्च ओरarkan दिए जाएगा मीट मसाला डाल दीजीगा जैसा आप लोग खाना पसंद करते हैं वैसे आप लोग डाल सकते और अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे पानी डालने के बाद इसको स्पून से मिक्स करेंगे यह देखिया हम लोगों का डाही का मसाला पक चुका है अब इसमें तरीके से पक कुका है л। झाड़ दीया है अब हम लोग डालेंगे जो काड की रखा था क catch सब्सक्राइब required स्वादनुसा नमक यह देखिए हम लोगों ने इसमें नमक डाल दिया है अब इसको अच्छे से स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे यह देखिए जब यह अच्छे से पूरे कठेल में मिक्स हो जाएगा तब हम लोग तीसरे पार्ट वाला कठेल जो प्लेट में रखा हुआ है कडहाई में डाल दिन जो 10 से अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर हम लोग एक साथ सारह कठेल डाल देती तो यह मसाल्या अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है इस वजे से हम लोगों ने थोड़ा थोड़ा कर तरदें चौड़ाए जादा पानी नहीं डालेंगे इसमें हम लोगों ने थोड़ा सा पानी डाला अब इसको ढखके 5-10 मिनट के लिए आप बीच में चेक करते रहेगा कि लिए पग्दे आए कि नहीं यह देखिए हम लोगों ने डखके रख दिया था देखिए अब सब्जी हम लोगों की बन के तैयार ह यह देखिए कितनी टेस्टी और लाजवाब सब्जी बनिए एक बार इस सब्जी को ट्राई जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी कीजिएगा बाए बाए सब्सक्राइब कर लीजिएगा